Hello everyone, welcome back to this YouTube channel. तो इस वीडियो में हम लोग Monthly Current Affairs कवर करने वाले हैं December 2023 का। तो अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं लाइक एनडीए, सीडीएस, एफकैट, एसएससी, यूपीएससी, तो ये सेशन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए देखते हैं, क्वेश्चन कुछ इस तरह के फॉर्मेट में होगा, इसका आंसर हम लोग डिस्कस करते चलेंगे। तो दिया गया कि which Asian country has launched e auction of 20 critical minerals block including lithium and graphite. तो कहा जा रहा है कि कौन सा एशियन कंट्री है, ठीक है, उस एशियन देश के बारे में पूछा जा रहा है जिसने लॉन्च किया है ई ऑक्शन, ठीक है, 20 जो 20 क्रिटिकल मिनरल्स ब्लॉक है जिसमें कि लिथियम और ग्रेफाइट भी शामिल है। तो इसके लिए उसने ई ऑक्शन लॉन्च किया है 20 क्रिटिकल मिनरल ब्लॉक के लिए। तो पूछा जा रहा है उस देश के बारे में कि कौन सा वो, आप हम लोग ऑप्शन डिस नहीं डैश करते चलेंगे। तो इसका अगर करेक्ट आंसर देखें तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, इंडिया, ठीक है। इंडिया ने क्या किया, लॉन्च किया है ई ऑक्शन, ठीक है। ई ऑक्शन किसके लिए, 20 क्रिटिकल मिनरल ब्लॉक के लिए जिसमें कि लिथियम और ग्रेफाइट भी शामिल है। अगला सवाल दिया गया कि which institution launch centre of data for public goods, ठीक है। तो कहा जा रहा है कि कौन सा इंस्टीट्यूशन यानी कि संस्था है जिसने लॉन्च किया है centre of data for public goods यानी कि C D P G। C D P G कौन से इंस्टीट्यूशन द्वारा लॉन्च किया गया है ये पूछा जा रहा है। अगर इसके करेक्ट आंसर की बात करें तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, ठीक है, I S I S C, ठीक है। आई I S C ने क्या किया है, लॉन्च किया है centre of data for public goods, ठीक है। कौन से डाटा को लॉन्च किया है, centre of data for public goods. Third question दिया गया कि why did India not sign the global renewable energy pledge at COP 28 summit recently. तो कहा जा रहा है कि जो भारत है, ठीक है, उसने हाल ही में ग्लोबल रिन्यूएबल एनर्जी प्लेज जो, जो है कॉप 28 समिट में हुआ था हाल ही में, उसको भारत ने साइन नहीं किया, ठीक है, भारत ने साइन नहीं किया। तो यहाँ पे दिया गया ऑप्शन, तो इसका करेक्ट आंसर अगर हम देखें तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए, डेवलपमेंट कंसर्न की वजह से, ठीक है। जो डेवलपमेंट कंसर्न है इसके वजह से इंडिया ने क्या किया कि ग्लोबल रिन्यूएबल, जो ग्लोबल रिन्यूएबल एनर्जी प्लेज था किस पे, कॉप 28 समिट में, उसे भारत ने साइन नहीं किया। किस वजह से, तो जो डेवलपमेंट कंसर्न था इस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए। अगला क्वेश्चन है लूला दा सिल्वा, ठीक है, लूला दा सिल्वा, यहाँ पे क्या लिखा गया है, Lula da Silva who is seeking OPEC plus membership for his country is the president. तो लूला दा सिल्वा के बारे में पूछा जा रहा है जो सीक कर रहे थे ओपेक प्लस मेंबरशिप के लिए, ठीक है, अपने देश के लिए। तो पूछा जा रहा है कि वो किस देश के प्रेसिडेंट है, ठीक है, उस पर उनके बारे में पूछा जा रहा है कि वो किस देश के प्रेसिडेंट है। अगर लूला दा सिल्वा की बात करें तो वो प्रेसिडेंट है ब्राजील के, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। कहाँ के प्रेसिडेंट है, ब्राजील के प्रेसिडेंट है, तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया कि रिसेंटली भारत आदिवासी पार्टी, क्या दिया गया कि Bharat Adivasi party a lesser known tribal right party clinch its first electoral win in which state. तो जो हाल ही में बात किया जा रहा है किसके बारे में कि भारत आदिवासी पार्टी के बारे में, जिसने, जिसे हम लोग ट्राइबल राइट पार्टी के नाम से जानते हैं, जिसने अपना पहला इलेक्ट्रल विन जीता है, तो किस राज्य में जीता है ये चीज़ पूछा जा रहा है। अगर इसके करेक्ट आंसर की हम बात करें तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, मध्य प्रदेश में। कहाँ पे जीता है तो मध्य प्रदेश में जीता है, तो option B is the correct answer. Next question है De Winton's golden mole presumed extinct since 1936 has been recently dis rediscovered in which country. तो यहाँ पे एक गोल्डन मोल के बारे में बात हो रहा है जिसका नाम है डी विंस्टोन्स गोल्डन मोल। क्या नाम है, डी विंस्टोन गोल्डन मोल, जिसको प्रिज्यूम किया जाता है, जो प्रिज्यूम हुआ, ठीक है, एक्सटिंक्ट कब से, 1936 से ये एक्सटिंक्ट हो गया था, लेकिन इसको फिर से रीडिस्कवर यानी कि पुनः इसका खोज किया गया, किस देश में किया गया, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए साउथ अफ्रीका। कहाँ पे खोज किया फिर से किया गया, तो साउथ अफ्रीका में इसका फिर से खोज किया गया। अगले सवाल की बात करें तो अगला सवाल है कि what is the name of the largest survey vessel built in India which was recently deliver by G R A C. तो कहा जा रहा है कि लार्जेस्ट सर्वे वेसल जो कि भारत में बनाया गया, ठीक है, जो कि भारत में बनाया गया, जिसको हाल ही में किसके द्वारा डिलीवर किया गया, तो जी आर ए सी द्वारा डिलीवर किया गया, उसका नाम पूछा जा रहा है। तो उसके नाम की अगर हम बात करें तो उसका नाम क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, I N S Sandhayak, ठीक है। I N S Sandhayak जो है ये किसके द्वारा डिलीवर किया गया, तो जी आर ए सी द्वारा किया गया है, जो कि लार्जेस्ट सर्वे वेसल है भारत में बनाया गया, ठीक है, लार्जेस्ट सर्वे वेसल है जो कि भारत में ही बनाया गया है, ठीक है। तो इसका नाम क्या है, I N S Sandhayak, ठीक है। नेक्स्ट है कि समृद्धि, या समृद्धि के फुल फॉर्म की बात करें तो यहाँ पे इसका फुल फॉर्म दिया गया है strategic acceleration for market research innovation and development was launch in which state. तो जिसको लॉन्च किया गया किस राज्य में किया गया ये चीज़ पूछा जा रहा है। तो समृद्धि की अगर हम बात करें तो इसको लॉन्च किया गया पंजाब में, ठीक है। तो जो समृद्धि था इसका को कहाँ पे लॉन्च किया गया, पंजाब में किया गया, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है I got Karmayogi platform is an online learning platform launch for which category of people. तो जो I got I got Karmayogi platform है एक ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है, ठीक है। यहाँ पे ऑनलाइन मतलब सिखाया जाता है लोगों को, तो किस कैटेगरी के लोगों को यहाँ पे सिखाया जाता है, किस कैटेगरी के लोगों के लिए ये प्लेटफॉर्म है आई गॉट कर्मयोगी प्लेटफॉर्म। तो इसका करेक्ट आंसर अगर हम देखें तो ऑप्शन डी हो जाएगा, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स। जो भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स है उनके लिए एक लर्निंग प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया जिसका नाम है आई गॉट कर्मयोगी प्लेटफॉर्म। क्या नाम है, आई गॉट कर्मयोगी प्लेटफॉर्म, जिसपे ऑनलाइन मतलब लर्निंग प्लेटफॉर्म, जिसको क्या बोला गया है ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म, किसके लिए, तो जो भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स है उनके लिए।
नेक्स्ट है ट्रिप्स एग्रीमेंट, ठीक है, TRIPS agreement which was seen in the news is associated with which institution. तो यहाँ पे एक एग्रीमेंट है जिसका नाम है ट्रिप्स एग्रीमेंट, ठीक है, जिसको हाल ही में न्यूज़ में देखा गया, पूछा जा रहा है कि वो किस इंस्टीट्यूशन से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, डब्ल्यू टी ओ, यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से ये जुड़ा हुआ है। किससे एसोसिएटेड है? तो world trade organisation. W T O का फुल फॉर्म क्या होता है? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, world trade organisation. I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो क्या दिया गया कि जो ट्रिप्स एग्रीमेंट है वो हाल ही में न्यूज़ में देखा गया किस इंस्टीट्यूशन से जुड़ा हुआ है, तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ा हुआ है, तो इसलिए ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विच यूरोपियन कंट्री, ठीक है, उस यूरोपियन कंट्री के बारे में पूछा जाए जिसने अप्रूव किया a bill to ban disposal electronic cigarette, ठीक है, तो उसने मतलब एक अप्रूव किया बिल को जिसमें क्या किस चीज़ को बात किया गया कि बैन किया जाए जो भी डिस्पोजेबल इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट है उसको बैन करने के लिए। तो उस यूरोपियन कंट्री के बारे में पूछा जा रहा है कि कौन सा यूरोपियन कंट्री है जिसने एक बिल को अप्रूव किया, ठीक है, ताकि बैन किया जा सके जो भी डिस्पोजल इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट है उसको। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए फ्रांस, ठीक है, फ्रांस एक ऐसा यूरोपियन कंट्री है जिसने एक बिल को अप्रूव किया जिसमें यह था कि जो भी मतलब डिस्पोजल इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट है उसको क्या किया जाए, बैन किया जाए, ठीक है। नेक्स्ट है which company is associated with the accelerating India's potential to address the global XR opportunity report. कहा जा रहा है कि कौन सा कंपनी है जो जुड़ा हुआ है किसके साथ, the accelerating India's potential to address the global XR opportunity report. तो इससे कौन सा कंपनी जुड़ा हुआ है, इसका सही उत्तर अगर देखें तो ऑप्शन बी हो जाएगा मेटा, ठीक है। मेटा जो क्या है पेरेंट कंपनी है किसका किसका, तो चाहे हम बात करें एफ बी, व्हाट्सअप, चाहे इंस्टा, ठीक है, इन सब का ये क्या है पेरेंट कंपनी है मेटा, ठीक है, जो कि मतलब पहले फेसबुक हुआ करता था, फिर धीरे धीरे क्या हुआ उसका नाम बदल दिया गया, मेटा कर दिया गया। अगला सवाल दिया गया कि which institution built the Bharat bill payment, ठीक है, तो कहा जा रहा है कि कौन सा इंस्टीट्यूशन है जिसने बिल्ड किया यानी कि निर्माण किया, बनाया भारत बिल पेमेंट्स को, बीबीपीएस जिसको बोलते हैं, भारत बिल पेमेंट्स। तो अगर हम इसकी बात करें इस इंस्टीट्यूशन की, तो कौन सा इंस्टीट्यूशन है जिसने इसको बिल्ड किया, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी एनपीसीआई। एनपीसीआई की फुल फॉर्म की बात करें तो national payment corporation of India होता है। क्या होता है? National payment corporation of India होता है, ठीक है, एनपीसीआई। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला दिया गया कि Atmanirbhar Bharat centre for design is located in which city. तो यहाँ पे एबीसीडी जिसका फुल फॉर्म होता है आत्मनिर्भर भारत सेंटर फॉर डिजाइन, इसके बारे में पूछा जा रहा है कि कौन से शहर में ये लोकेटेड है। तो ऑप्शन आपके सामने दिया गया है। अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, न्यू दिल्ली। कहाँ पे ये लोकेटेड है, तो न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। क्या, तो एबीसीडी यानी कि Atmanirbhar Bharat centre for design.
अगला सवाल है United States signed the first ever defence cooperation agreement with which country. तो कहा जा रहा है कि जो यूनाइटेड स्टेट्स है, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट्स उसने साइन किया पहला डिफेंस कोऑपरेशन एग्रीमेंट। तो पूछा जा रहा है कि किस देश के साथ उसने इस एग्रीमेंट को साइन किया। ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। अगर इसके करेक्ट आंसर की बात करें तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, स्वीडन। ठीक है, तो जो यूनाइटेड स्टेट्स है उसने पहला डिफेंस कोऑपरेशन एग्रीमेंट को साइन किया है, किस देश के साथ किया है, तो स्वीडन के साथ साइन किया है। अगले सवाल की बात करें तो नेक्स्ट सवाल दिया गया कि which union ministry launch the interest equalisation scheme on rupees export credit. तो कहा जा रहा है कि कौन सा मंत्रालय है, ठीक है, यूनियन मंत्री यूनियन मिनिस्ट्री के बारे में पूछा जा रहा है जिसने लॉन्च किया है interest equalisation scheme on rupee export credit. ठीक है, किस पे, तो रूपी एक्सपोर्ट क्रेडिट पे इंटरेस्ट इक्वलाइजेशन स्कीम को लॉन्च किया है। तो इस यूनियन मिनिस्ट्री की अगर हम बात करें तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, ministry of commerce and industry. Ministry of commerce and industry कौन है आपको बताना है कमेंट सेक्शन में कि अभी में फिलहाल में कौन है। ठीक है, कमेंट सेक्शन में देखते हैं कि किस किस को पता है। ठीक है, Current Affairs अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपको मंत्रालय जो भी यूनियन मिनिस्ट्री है ये तो कम से कम पता होना चाहिए। नेक्स्ट है Anumula Revanth has been sworn as sworn in as the chief minister of which state. तो यहाँ पे एक नाम दिया गया, नाम क्या है, अनुमुला रेवनाथ। ठीक है, अनुमुला रेवांत जिन्होंने हाल ही में क्या किया है, शपथ ग्रहण किया है एज ए चीफ मिनिस्टर। तो पूछा जा रहा है कि किस राज्य के चीफ सीएम चीफ मिनिस्टर, ठीक है, चीफ मिनिस्टर के रूप में उन्होंने शपथ ग्रहण किया। तो इसका सही उत्तर देखें तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए तेलंगाना। ठीक है, जो तेलंगाना राज्य है उसके चीफ मिनिस्टर के रूप में अनुमुल्ला रेवांत ने शपथ ग्रहण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया हनुकाह। ठीक है, Hanukkah is a festival associated with which religion. तो यहाँ पे एक फेस्टिवल के बारे में बात हो रहा है जिसका नाम है हनुकाह, और इससे पूछा जा रहा है कि ये कौन से धर्म से जुड़ा हुआ फेस्टिवल है। यहाँ पे अलग अलग धर्म का नाम दिया गया है। अगर हनुकाह की बात करें तो ये जुड़ा हुआ है जुडाइज्म से। किससे जुड़ा हुआ है, तो जुडाइज्म से ये जुड़ा हुआ है, जुडाइज्म से जुड़ा हुआ है। हनुकाह किस रिलीजन से जुड़ा हुआ है, तो जुडाइज्म से। नेक्स्ट है global partnership on artificial intelligence was launch in which year. तो दिया जा रहा है जी पी ए आई यानी कि global partnership on artificial intelligence, इसका फुल फॉर्म हो जाएगा, जिसको लॉन्च किया गया था किस साल में किया गया था, ये चीज़ पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, 2020 में जी पी ए आई यानी कि global partnership on artificial intelligence को लॉन्च किया गया था। कब किया गया था, 2020 में। Which institution launch a comprehensive programme to combat air pollution crisis in India. तो कहा जा रहा है कि कौन सा इंस्टीट्यूशन है जिसने लॉन्च किया है एक कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम जो भी कॉम्बैट एयर पोल्यूशन क्राइसिस है इंडिया में, यहाँ पे दिया गया है इंस्टीट्यूशन का नाम। अगर करेक्ट आंसर देखें तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, वर्ल्ड बैंक। ठीक है, वर्ल्ड बैंक से आप एक क्वेश्चन बार बार पूछ लिया जाता है कि इसका जो हेड क्वार्टर्स है।
इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है आपको बताना है, ठीक है। तो देखते हैं कि कहाँ पे है, आप कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताइए कि जो वर्ल्ड बैंक है इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है। बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट दिया गया कि which European country has withdrawn from China's Belt and Road Initiative. तो कहा जा रहा है कि कौन सा यूरोपियन कंट्री है जिसने विथड्रॉ कर लिया है किससे, तो China Belt and Road Initiative जो बी आर आई है उससे उसने क्या किया है, विथड्रॉन कर लिया। तो उस यूरोपियन कंट्री की अगर हम बात करें तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इटली। इटली ने क्या किया है, जो China's Belt and Road Initiative था 2023 वाला, उससे उसने विथड्रॉन कर लिया, यानी कि बाहर निकल गया। नेक्स्ट है which is the sponsor bank of National Asset Reconstruction Company. तो कहा जा रहा है कि जो एन ए आर सी एल है, एन ए आर सी एल जिसका फुल फॉर्म होता है नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी, तो इसका स्पॉन्सर बैंक कौन सा है, इसका स्पॉन्सर बैंक कौन सा है। तो यहाँ पे बैंक का अलग अलग नाम दिया गया। अगर हम एन ए आर सी एल यानी कि नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के स्पॉन्सर बैंक की बात करें तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option B Canara bank. Canara bank का नाम आपने सुना होगा, प्राइवेट बैंक सेक्टर है, ठीक है, जो कि स्पॉन्सर बैंक है नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी का। अगला है अश्विनी पोनप्पा एंड तनिषा क्रास्टो, ठीक है, यहाँ पे दो नाम दिए गए हैं, एक तो अश्विनी पोनप्पा और दूसरा है Tanisha Crasto. Who were seen in the news play which sport, जिनको हाल ही में न्यूज़ में देखा गया था। तो पूछा जा रहा है कि ये कौन से स्पोर्ट्स को खेलती हैं, दोनों का नाम दिया गया है, यहाँ पे ऑप्शन भी दिया गया है अलग अलग खेल का, स्पोर्ट्स का। अगर हम बात करें अश्विनी पोनप्पा और तनिषा क्रास्टो का, तो ये दोनों खेलती हैं बैडमिंटन। क्या खेलती हैं? बैडमिंटन खेलती हैं। So B is the correct answer. Next question, which country has unveiled Karrar combat drone equipped with air to air missile. तो कहा जा रहा है कि किस देश ने अनवेल्ड किया, अनावरण किया एक करार कॉम्बैट ड्रोन इक्विप्ड किसके साथ, एयर टू एयर मिसाइल को, ठीक है, with air to air missile. तो यहाँ पे एक मिसाइल के बारे में बात हो रहा है जिसका नाम है Karrar combat drone equipped with air to air missile, जिसे किस देश ने अनावरण किया है इसका, तो दिया गया ऑप्शन, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए ईरान। ईरान ने इसका अनावरण किया है। अगला सवाल दिया गया कि which country sorry which South America country reported outbreak of highly pathogenic avian influenza for the first time. तो कहा जा रहा है कि कौन सा साउथ अमेरिकन कंट्री है जि, जिसने रिपोर्ट दिया है outbreak of highly pathogenic avian influenza पहली बार, ठीक है। तो अगर हम उस साउथ अमेरिका कंट्री की बात करें तो उसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी ब्राजील, ठीक है। जो ब्राजील है उसने आउटब्रेक किया है हाईली पैथोजेनिक एवियन इन्फ्लुएंजा पहली बार। नेक्स्ट है ICET, I C E T for International Cooperation and Education on Technology is administered by which ministry. तो जो आईसेट है या या International Cooperation and Education on Technology जिसका फुल फॉर्म होता है आईसेट का, ठीक है, आईसेट का ये फुल फॉर्म होता है, नोट डाउन कर लीजिएगा। तो पूछा जा रहा है कि इसका एडमिनिस्ट्रेट किस मिनिस्ट्री द्वारा किया जाता है, ठीक है।
तो उस मिनिस्ट्री का नाम बताना है। तो आईसेट की अगर हम बात करें तो ये एडमिनिस्टर्ड किया जाता है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के द्वारा, ठीक है। Ministry of external affairs M E A इसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं। अगर हम बात करें तो एस जयशंकर जी अभी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स हैं। कौन है? तो एस जयशंकर। अगला दिया गया कि reserve of which mineral were found in Reasi district of Jammu and Kashmir in recent time. तो कहा जा रहा है कि किस मिनरल के रिजर्व, यानी कि कहा क्या होता है कि जहाँ पे कोई चीज़ बहुत ज़्यादा मात्रा में रखा गया, वही पूछा जा रहा है कि कौन से मिनरल का रिजर्व कहाँ पे पाया गया है। तो रियासी डिस्ट्रिक्ट है जो जम्मू कश्मीर का, वहाँ पे हाल ही में। तो हाल ही में कौन से मतलब मिनरल का रिजर्व पाया गया है रियासी डिस्ट्रिक्ट में। तो अगर हम इसके करेक्ट आंसर की बात करें तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, लिथियम, ठीक है। तो जो जम्मू कश्मीर का रियासी डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे मिनरल लिथियम का रिजर्व खोजा गया है, ठीक है। फाउंड मतलब क्या होता है? खोजना। नेक्स्ट है S P E C S यानी SPECS scheme is administered by which ministry. तो यहाँ पे एक स्कीम के बारे में पूछा जा रहा है जिसका नाम है स्पेक्स स्कीम। क्या नाम है? स्पेक्स स्कीम। और पूछा जा रहा है कि किस मिनिस्ट्री द्वारा इसका संचालन किया जाता है, एडमिनिस्टर्ड किया जाता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option A, ministry of electronics and information technology, जिसको मेटी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ministry of electronics and information technology द्वारा स्पेक्स स्कीम को एडमिनिस्टर्ड किया जाता है। अगला सवाल है where are the headquarters of defence cyber agency, जिसको हम लोग शॉर्ट में डी सी वाई ए बोलते हैं, यानी कि डिफेंस साइबर एजेंसी की अगर हम बात करें तो इसका हेडक्वार्टर पूछा जा रहा है कि कहाँ पे है, यानी कि इसका मुख्यालय कहाँ पे है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, न्यू दिल्ली, ठीक है। तो जो हेडक्वार्टर की अगर हम बात करें किसके, तो डिफेंस साइबर एजेंसी का, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे देखने को मिलेगा? न्यू दिल्ली में। थर्टीएथ नंबर क्वेश्चन है the Hafta forty road map that was recently in news is related to which country. तो यहाँ पे एक रोड मैप का बात हो रहा है जिसका नाम है हफ्ता फोर्टीन, ठीक है, जो एक रोड मैप है जिसको हाल ही में न्यूज़ में देखा गया था। पूछा जा रहा है कि ये किस कंट्री से रिलेटेड है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, मालदीव, ठीक है, मालदीव से रिलेटेड है, तो B is the correct answer. Next question है the Ekamra project which was in news is in which state. तो इकमारा प्रोजेक्ट के बारे में पूछा जा रहा है जो कि अभी न्यूज़ में था, ठीक है, कुछ टाइम पहले न्यूज़ में था। पूछा जा रहा है कि ये किस राज्य में है, ठीक है। एकमारा एक इकामरा प्रोजेक्ट, ठीक है, ये क्या है? इक, इकामरा, नॉट इकमारा, ठीक है, ये क्या है? इकामरा प्रोजेक्ट। तो ये कौन से राज्य में है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, उड़ीसा, ठीक है। उड़ीसा की अगर हम बात करें तो उड़ीसा स्टेट जो झांकी निकाली जाती है 26 जनवरी को, तो उसमें टॉप किया है, ठीक है। 26 जनवरी को जो झांकी निकाली जाती है उसमें टॉप किया है कौन? तो उड़ीसा स्टेट, ठीक है। ये चीज़ आपको नोट डाउन कर लेना है। अगला सवाल दिया गया कि Kambalakonda wildlife sanctuary where Eastern Ghats nature interpretation centre is being open is located in which state. तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि कंबाला कोंडा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में, जो कि ईस्टर्न घाट के जो भी नेचर इंटरप्रेशन सेंटर है वहाँ पे इसको ओपन किया गया है, तो ये कौन से राज्य में स्थित है?
उस राज्य का नाम बताना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश में स्थित है। क्या? तो कंबाला कोंडा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि western Ghat nature interpretation centre को ओपन किया गया है, उसी के बारे में पूछा जा रहा है कि ये किस राज्य में स्थित है, तो आंध्र प्रदेश में। अगला है the popular Sunburn electronic dance music festival, ठीक है, एक popular Sunburn electronic dance music festival जिसे कि जो हाल ही में न्यूज़ में था, पूछा जा रहा है कि ये किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश से जुड़ा हुआ है, रिलेटेड है। तो अगर हम बात करें popular Sunburn electronic dance musical festival के बारे में, तो ये जुड़ा हुआ है गोवा के साथ। किससे जुड़ा हुआ है? तो गोवा। गोवा की बात करें तो ये स्मॉलेस्ट स्टेट है, ठीक है, स्मॉलेस्ट स्टेट ऑफ इंडिया, लेकिन ये भी आपको याद रखना है कि एरिया वाइज, ठीक है, एरिया वाइज अगर हम एरिया वाइज बात करेंगे तभी ये स्मॉलेस्ट होगा। पॉपुलेशन वाइज अगर हम बात करें तो सिक्किम हो जाता है, ठीक है, पॉपुलेशन वाइज अगर हम बात करें तो सिक्किम हो जाएगा, ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखना है। अगला दिया गया कि which state has recently overtook Tamil Nadu to emerge as the second largest economy in India after Maharashtra. तो कहा जा रहा है कि कौन सा राज्य है जिसने ओवरटुक किया है तमिलनाडु को emerge as a second largest economy in India after Maharashtra. तो महाराष्ट्र के बाद में यहाँ पे स्टेट की बात करें तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है Yogmaya temple that was recently making news is located in which city. तो एक टेम्पल के बारे में बात हो रही है जिसका नाम है योग माया टेम्पल, जो कि हाल ही में न्यूज़ बना रहा था। तो पूछा जा रहा है कि कौन से शहर में स्थित है, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा दिल्ली। तो योग माया टेम्पल आपको याद रखना है कि कहाँ पे स्थित है, दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है recently which company has developed Krutrim being promoted as India's own AI and multilingual large language model. तो पूछा जा रहा है कि हाल ही में कौन से कंपनी ने डेवलप किया है एक कृत्रिम, ठीक है, कृत्रिम जो कि प्रमोट किया गया है भारत का अपना एआई और मल्टीलिंगुअल लार्ज लैंग्वेज मॉडल को। तो यहाँ पे अगर पूछे तो किस कंपनी को बनाया गया, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी ओला द्वारा। किसके द्वारा बनाया गया? ओला। नेक्स्ट क्वेश्चन है which ministry has recently launch the national geo science data repository portal. तो कहा जा रहा है कि कौन सी मिनिस्ट्री है, कौन सी मिनिस्ट्री जिसने हाल ही में लॉन्च किया है national geo science data repository को। तो यहाँ पे अगर हम वही आंसर हो जाए माइंस, जो मिनिस्ट्री ऑफ माइंस हाल ही में लॉन्च किया है नेशनल डेटा रेस्पिरेटरी पोर्टल को। कौन से पोर्टल को? तो national geo science data repository portal को। अगला सवाल है the recently flag off the Kashi Tamil Sangam Express new regular train service connect Varanasi to which city in South India. तो कहा जा रहा है कि हाल ही में फ्लैग ऑफ किया गया एक काशी तमिल संगम एक्सप्रेस को, जो कि रेगुलर पे ट्रेन चलेगी। तो पूछा जा रहा है कि ये बनारसी और कौन से साउथ इंडियन सिटी।
को, तो इसका सही ऑप्शन सी कन्याकुमारी। किसको? बनारसी और कन्याकुमारी। तो जो नया फ्लैग ऑफ किया गया काशी तमिल संगम एक्सप्रेस, इसका क्या नाम है? काशी तमिल संगम एक्सप्रेस इसका है, जो किस किस सिटी को जोड़ने का काम कर रही है? तो वाराणसी और कन्याकुमारी को। अगला सवाल है what is the name of the potato disease that has caused substantial damage to potato crop across various district of Punjab. तो उस डिजीज के बारे में पूछा जा रहा है, एक इसके बारे में पूछा गया यहाँ पे, जो क्या किया कि बहुत ज़्यादा डैमेज पोटैटो क्रॉप्स थे पूरे मतलब ठीक पंजाब के, तो पंजाब के जो निकला था जिसमें क्या कि पोटैटो के जो भी खेत जिलों में, तो अगर हम सर क्या हो जाएगा option B late blight. Late blight disease है जो क्या करता है पोटैटोस को डैमेज आता है, क्षति पहुंचाता है। अगला सवाल है Chirag Chandrashekhar Sethi who is recipient of Major Dhyanchand Khel Ratna Award 2023 is associated with which sport। तो यहाँ पे एक नाम दिया गया, नाम क्या है? चिराग चंद्रशेखर सेठी, जो हाल ही में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड प्राप्त किए हैं, ठीक है, जिनको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया। तो पूछा जा रहा है कि ये किस स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं, किस स्पोर्ट से जुड़े हुए हैं। तो अगर हम बात करें चिराग चंद्रशेखर सेठी के बारे में तो ये जुड़े हुए हैं बैडमिंटन से। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, ये बैडमिंटन से जुड़े हुए हैं, जिन्हें हाल ही में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है। अगला है कि recently which country emerge as the winner of U twenty Asia Cup 2023। तो कहा जा रहा है कि हाल ही में कौन सा देश है जिस जो विनर है अंडर 19 एशिया कप 2023 का। तो अलग अलग इसका सही उत्तर डी बांग्लादेश। कौन हो जाएगा? बांग्लादेश है जो कि विनर है under twenty sorry under nineteen Asia Cup 2023 का। नेक्स्ट है who is the recipient of Sahitya Akademi English award for 2023। तो यहाँ पे नाम पूछा जा रहा है कि जिनको एक अवार्ड मिला है, कौन सा अवार्ड? तो साहित्य अकादमी इंग्लिश अवार्ड 2023 का। तो पूछा जा रहा है कि कौन से कौन है जिन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है, मिला मिला है उनको ये अवार्ड। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा नीलम शरण गौर। जो नीलम शरण गौर हैं उनको साहित्य अकादमी इंग्लिश अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है। अगला है what is Pontia torgei that was recently making news. तो यहाँ पे पोंटिया टोरगेई के बारे में पूछा जा रहा है जो कि हाल ही में न्यूज़ में था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ये एक तरह का बैक्टीरिया है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, जो पोंटिया टर्गोई है एक तरह का बैक्टीरिया बैक्टीरिया है जो हाल ही में न्यूज़ में था। नेक्स्ट है which university has won the Maulana Abul Kalam Azad trophy 2023। जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी हुआ 2023 का, तो पूछा जा रहा है कि कौन से यूनिवर्सिटी द्वारा ये जीता गया, ठीक है, उस यूनिवर्सिटी का नाम बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option B Guru Nanak Dev university, ठीक है। तो आपको कमेंट में बताना है कि जो गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी है ये किस राज्य में स्थित है, ठीक है, इस स्टेट का नाम बताना है कि ये किस राज्य में स्थित है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। क्वेश्चन हम आपको देते हैं ताकि आप खुद से रिसर्च वगैरह करें, ताकि आपको इसका आंसर पता हो। अगले सवाल की बात करें तो अगला सवाल दिया गया है।
At which place Dalai Lama recently inaugurated first international Sangha forum. तो कहा जा रहा है कि कौन से जगह पे जो दलाई लामा है उनका नाम आपने सुना होगा, हाल ही में इनॉग्रेट किया यानी कि उद्घाटन किया है पहले इंटरनेशनल सांघा फोरम का। <coughs> तो इसका करेक्ट आंसर देखें तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, बोध गया, ठीक है। जो बोध गया है कहाँ पे है, तो बिहार में, ठीक है, बिहार में है, जहाँ पे भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी बट वृक्ष के नीचे, तो वहीं पे दलाई लामा द्वारा इनॉग्रेट किया गया है, उद्घाटन किया गया है पहला इंटरनेशनल सांघा फोरम का। छियालीसवां क्वेश्चन दिया गया कि नाम दफा फ्लाइंग स्क्वायरल, ठीक है, Namdapha flying squirrel that was recently in news is endemic to which Indian state. तो जो नाम दफा फ्लाइंग स्क्वायरल है उसको हाल ही में न्यूज़ में देखा गया जो कि इंडेमिक है, ठीक है, इंडेमिक है तो कौन से इंडियन स्टेट में इंडेमिक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश। इंडेमिक मतलब क्या होता है कि कोई चीज़ जो खास एरिया में फैला हुआ है उसको इंडेमिक बोलते हैं। तो नाम दफा फ्लाइंग स्क्वायरल जो कि फैला हुआ था कहाँ पे, तो अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, तो वही चीज़ पूछा गया था यहाँ पे। अगला दिया गया कि दिसंबर 24 इज सेलिब्रेटेड है। दिसंबर 24 के बारे में पूछा जा रहा है कि जो 24 दिसंबर है उसको किस रूप में मनाया जाता है। तो 24 दिसंबर की अगर हम बात करें तो इसको मनाया जाता है नेशनल कंज्यूमर राइट डे, ठीक है, नेशनल कंज्यूमर राइट डे। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। 24 दिसंबर को नेशनल कंज्यूमर राइट डे उपभोक्ता अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है, राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला सवाल है the recently launch by the recently launched My iGOT and Vikas are related to which government initiative. तो कहा जा रहा है कि हाल ही में लॉन्च किया गया माई गोट एंड विकास, ठीक है, क्या क्या माई गोट एंड विकास, जो कि पूछा जा रहा है कि किस गवर्नमेंट इनिशिएटिव के साथ ये जुड़ा हुआ है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option C mission Karmayogi. Mission Karmayogi एक क्या है, एक गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है, पहल है, जिसके तहत माई आई गोट और विकास जुड़ा हुआ है। अगला सवाल है which bank has recently launch India's first corporate credit card allowing UPI integration e Swarna. तो कहा जा रहा है कि कौन सा बैंक है जिसने हाल ही में लॉन्च किया है भारत का पहला कॉर्पोरेट क्रेडिट कार्ड, ठीक है, किस चीज़ को लॉन्च किया है कि भारत का पहला कॉर्पोरेट क्रेडिट कार्ड जो अलाउ करेगा यूपीआई इंटीग्रेशन ई स्वर्णा, जिसका नाम क्या है ई स्वर्णा। तो उस बैंक के बारे में पूछा जाता है जिसने इस चीज़ को लॉन्च किया है, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा इंडस इंड बैंक। जो इंडस इंड बैंक है, बहुत लोग इसे इंडस लैंड भी पढ़ते हैं, ठीक है, इंडस लैंड भी पढ़ते हैं, तो नहीं, ये क्या है इंडस, ठीक है, ये है इंडस और ये है आई एन डी, ठीक है, इंडस इंड, ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखना है। तो ये इंडस इंड बैंक है जिसने लॉन्च किया है भारत का पहला कॉर्पोरेट क्रेडिट कार्ड जो कि अलाउ करेगा यूपीआई इंटीग्रेशन को, जिसका नाम है ई स्वर्ण। नेक्स्ट और आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन है कि which country has recently launch Fateh two a multi launch rocket system. तो कहा जा रहा है कि कौन सा देश है, ठीक है, कौन सा देश है जिसने लॉन्च किया है हाल ही में फतेह टू, जो कि एक मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टम है, मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टम है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी पाकिस्तान, ठीक है। तो पाकिस्तान भी आजकल कुछ ना कुछ कर रहा है, लेकिन उससे कुछ होने जाने को है नहीं। तो आई होप आपको जो भी चीज़ें समझ समझाई गई होंगी समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही, आज का सेशन यहीं पर समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching, जय हिंद।